जय श्रीमन नारायन अगली टिपणी जोन हम कहब उँ रामानुजदास श्रीमान गट्टू वेनु गोपाल स्वामी द्वारा बताई गया है अध्याय तेरह शेत्र शेत्रग्य विभागियोव श्लोक इकतीस अनाधित्वात निर्गुनत्वात परमात्मायम अव्ययाह सरीरस्थोपी काुंतेया नकरोती नलिप्यते वूम्व गीताचारी श्रक्ष्न परमात्मा अरजुन सहित हम सभी का ख्षेत्रग्य विभाग्योग के सिक्षा देता है परमात्मा कहता है अरजुन कहें कि आत्मा या स्वयम अपने ग्यान से पूरे श्रीर में व्यापता है हम उस आत्मा या स्वयम का शरीर के सम्मंद में परमात्मा कही थी आत्मा या स्वयम शाश्वता है कहें कि इसके कौनों शुरुवात नहीं है कहें कि आत्मा या स्वयम अविनाशिय है इका अव्याई कहा जात है इसके अत्रिक्त आत्मा में रजोगुण या तमोगुण नहीं है बलकि शुद्ध सत्वगुण है कहें कि आत्मा में केवल शुद्ध सत्वगुण है वह किसी कार्य के करता नहीं हो कही कि किसी भी कार्य का करे के लिए तीनो गुण सत गुण, रजो गुण और तमो गुण प्रस्तुत होय की चाहिए हाला कि ये तीन गुण आत्मा में नहीं है वे शरीर या प्रकृति में है इसके अलावा शरीर के गुण आत्मा या स्वयम से संबंधिन नहीं आ है ऐसा कहिके श्र्क्रिष्न पर्मात्मा आत्मा के पवित्रता का व्यक्त करता है अपनी पवित्रता अर्थात आत्मा की पवित्रता का बार बार स्मरन कईके ये अनभव कईके कि कर्म शरीर द्वारा किये जातें आत्मा द्वारा नहीं और शरीर को करतापन के श्यद एके हम कर्म के बंधन से मुक्त होई के प्रयास करत रहे श्रीकिष्ण परमात्मा के सिक्षाओं पे ध्यान करते हुए आओ हम श्रीमन नरायन का प्राप्त करे के उद्देश से अपने शरीर के सर्वोत्तम उप्योग करब शुरू करी आओ हम श्रीमत नारायन के प्रति समर्पन करी और श्रीकृष्ण परमात्मा के शब्दों का श्लोक के रूप में यथावत दोहरावे के प्रयास करी अनादित्वात निर्गुनत्वात परमात्मा यमव्ययह स्री रस्थोपि कउंतेया न करोती न लिप्यते श्रीमत भगवत गीता के पूरा निचोड श्रीकृष्ण परमात्मा अध्याय अठारह के श्लोक पैंसट से सत्तर के आठ कर्मों में रख दे हैं श्रीकृष्ण कहिन ये आठ बात माने वाले पे हम आर्स नहे हैं ये भक्तन की हम हर प्रकार से सुरक्षा करें श्रीक्रिष्ण परमात्मा द्वारा कही पूरी श्रीमत भगवत सुने के बाद अर्जुन कहन करिश्य वचनम तव, माने क्रिष्ण हम तोरे कहे अनुसार ही करब, यह कारण क्रिष्ण अर्जुन पे हर तरह की विजय असफलता के अनुकंपा करन, चला हमों परमात्मा के वचन दी कि हम भी यह आठ करम करब, यह वचन से बढ़के कौनों पूजा तब या यग नहीब, हम यह आठ वचन कहब, आप सब जने एका अपने मने और बुद्धी में विचार करें, यह प्रकार श्रीक्रिष्ण के निजवत वचन देज समय, परमान से प्रकाशित, श्रीक्रिष्ण के मुख मंडल के अनभूती भी करें, यह श्रीमन नारायन, हमरे आठ वचन यह हैं, हमार प्रथम वचन, हे श्रीमन नारायन, आपके निर्दाय शानसर, हम आपके ध्यान और चिंतन करब, हमार दूसर वचन, हे श्रीमन नारायन, आपके सम जाय अनुसर हम सदा आपके भक्त रहब। हमार तीसर वचन हम आपन सारा कर्म आपके संतोष और सेवा के लिए ही करब। हमार चौथा वचन जैसा आप कहन हमका पूरा विश्वास है कि हम आपके हैं और हम सदा आपका करबध नमस्कार पूजन करब। हमार पांचवा वचन हे श्रीमन नारायन अध्याय अठारा स्लोक चाचट में आपके कतन मामेकम शरणम बरज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ आपे कहे मा शुचह, मैं आपके शोक ना करे के उपदेश आनुसार हम शोक ना करब। हमार साथमा वचन, हे श्रीमन नारायन, आपने हमरे खातिर श्रीमत भगवत गीता दे के हम पे बड़ी कृपा किये हैं, हम नियम से एक श्लोग रोज सुनब्य पढ़ब। हमार आठमा वचन, हे श्रीमन नारायन, आपने सारे लोग के लिए गीता दी है, जी भगतन गीता के बारे हम नहीं जन दिन, हम उन तक आपके अलोकिक बतिया पचावय के प्रत्न करब। अब हैं हम परमात्मा से अपन आठ वचन बताएं। श्रीमन नारायन कया वचन देब कि हर दिन जैसा वो कहे हैं हम वैसन करब यह एक महान पूजा है। आवा हम अपने अडिक विश्वास के साथ उनका अपन वचन दी कि हे श्रीमन नारायन, आप जैसा कही हैं हम वैसन करब। जैसा आप चही हैं वैसा यह व्योहार करब और हम किवल आपे के लिए काम करब। श्रीमन नारायन करिश्य वचनम तब, माने श्रीमन नारायन हम आपके निर्देश आनुसार कार करब। सर्वम श्री कृष्णा पनमस्तु, जै श्रीमन नारायन। अनाधित्वात निर्गुनत्वात परमात्मायं अव्ययह सरीरस्थोपी काुंतेया नकरोती नलिप्यते वूम् अनाधित्वात निर्गुनत्वात परमात्मायं अव्ययह सरीरस्थोपी काुंतेया नकरोती नलिप्यते जै श्रीमन नारायन। सबय भक्तन से विशिस अनुरूद। हमरे जीवन में सारी चीजों में हम ततकाल और प्रभावी परिणाम चाहते हैं। यही की प्राप्ति के लिए प्रति दिन एक मिनिट व्यतीत करें और नारायन आस्त्रम पढ़ें। नारायन आस्त्रम प्राप्त करें के खातेर नारायन आस्त्रम वेबसाइट www.narayanaastrum.org पे जाएके पंजी करण में आपन नाम और एमेल दें। आपके एमेल पे आपको एक नारायन आस्त्रम पीडियेाफ तुरंट मिल जाए। ै एक रामायान श्लोक, एक गीताश्लोक और एक विश्णु नामबा तिनों का एक साथ नारायन आस्त्रम कहा जाते। प्रत्य एक व्यक्ति के इन स्लोकों के भिन भिन से उजन प्राप्त होते हैं। जब सब 24,000 भक्तन के साथ प्रति दिन अपने नाराणा अस्त्रम के पढ़त हैं या सुनत हैं। तो संपूर्ण रामण पारायान के एक माला, श्रीमत भागवत गीता पारायान के 33 माला, श्री विष्णु सहस्त नाम स्त्रोत पारायान के 24 माला प्रति दिन पूरी होत। ये एक ऐसा उलेखनी और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करेश निकलत। ये के लिए आप और आपके परिवार वाले तुरंद जाके आपन नारायान आस्तन प्राप्त करें। जैस श्रीमत नारायान।